स्रीज आप 3-dimensional geometry के सिकेंड वीडियो में आपका स्वागत है मैं इस वीडियो में ओक्टेंड डिस्टेंस फार्मुला और सक्षन फार्मुला के बारे में बताऊंगा इस वीडियो के पहले मैं 3-dimensional geometry पर एक वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जागा आप महां से उसको देख सकते हैं या उपर आ रहे हैं बटन को भी प्रेस करके 3-dimensional geometry के प्ले लिस्ट में जा सकते हैं तो हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं हुसुनील कुमार इस चैनल पर मैं mathematics का ही वीडियो ले करके आता हूँ आप यदि mathematics अच्छी तरीके से सीखना चाते है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकॉन को भी आउन कर लिजिए ताकि लिटिस्ट वीडियो का अपडेट आपको मिल जाएगा अब जिस टॉपिक वीडियो को क्लिक करें जैसे आप है के सामने आए जाएगा सब्सक्राइब इसांब आप सकते हैं फैस्ट वीडियो में मैं बता आँक अगर में में कोई पॉइंट लेता है तो इसका कोडिनेट कैसे निकाला जाता है जैसे यहां जा देखें मैं थोड़ा सा उसको discuss कर रहा हूं कि यह थ्री-डायमेंशनल अस्पेस हम लोग यहां पर consider कर रहे हैं वहां पर एक x-axis ले रहे हैं ओ एक्स और यह y-axis यह जेड़ेक्स यह ओरीजिन हो गया आप देख पा रहे होंगे यह तीन जो मिलकर करके बना हुआ इसको एक्स-जेड़ प्लेन करते हैं और यह इदर इस तरफ दिवार की तरफ दिख रहा होगा तो यह जो है वह वाई-axis और जेड़ेक्स से मिलकर करके बना हुए तो इसको हम लोग करते हैं यह वोला प्लेन है अब देखिया स्पेस में एक पॉइंट यहां पर पी लिया हुआ है और यहां से यह प्रपेंडिक्लर ड्र कर देते हैं एक्स-डाइड़ प्लेइन पर екस-डाइड़ परेंडिक्टिक्डर ऑप root of perpendicular हम लोगो m मानते हैं यहाں से इस पर perpendicular करते हैं यह mm जो है वह x attractions पर perpendicular है और ml जो है वह y áxis perpendicular है तो, o n distance जो है अगर x ले लेते हैं o m l distance अगर y ले ले लेते हैं और ये pm distance अगर z ले ले लेते हैं तो इस point का coordinate x y z होता है मैं यह पहले वाले विडियो में discuss कर चुका हूं कि यह distance को X coordinate करते हैं इस distance को Y coordinate करते हैं और इस distance को Z coordinate करते हैं एक और तरीका मैं बताया था इसका coordinate लिखने का कि X Y plane से point का जो distance होता है देखरेए आप नीचे जो plane xy plane है और उस plane से यह p-point का जो perpendicular distance हो निय doty doesy मोगे इसको हम लोग कहते हैं तो xy Dolis tego z कोडिनेट करते हैं उसी तरह के यह डिष्टेंस होगा पीछह से आप प्लेन है वहां से जो प्रिपंदीकुलर दिष्टेंस होगा है इस डिस्टेंस को हम लोग काते हैं z1 Leakson intelligence सबस्टेंस को य कोडिनेट करते हैं और वाईजेड प्लेन यह जो है इस प्लेन से जो डिस्टेंस होगा उसको हम लोग करते हैं एक स्कॉडिनेट तो यह दो तरीका में पहले वाले वीडियों बताएं आप ज़रूर वीडियो को देखिए अगर नहीं देखें तो अब एक तीसरा तरीका होता कोडिनेट के लिए कि आप ऐसा किजिए ये जो फी पॉइंट है वहाँ से सब्सक्राव कर दीजिए आसपेस में यहां से हम लोग इस पर पर पंडिगुल्राइब डॉकर रहे हैं आप इमेजिन कीजिएगा यह पर्पेंडिकुलर है यानि एक्चली ट्रीडाइमस्टनल स्पेस का या स्पेस का फेगर को प्लेन पर बनाना आसान नहीं होता है लेकिन फिर मैं कोसिस किया हूं इसको बनाने का आप समझ पा रहे होंगे कि यह पी से यहां पर ह अम लोगot पि हिंग परपेंडिकुलर की है किस पर और यहां से हम लोग देख पा रहे होंगे कि यह जो है वो y-axis पर perpendicular है तो पी पॉइंट जो अस्पेस में है वहां से x-axis पर भी perpendicular डॉकिया है y-axis पर भी perpendicular डॉकिया है जहां x-axis को intersect करता है यह perpendicular उसका origin से जो distance होगा this is called x-coordinate यह y-axis को जहां पर intersect करता है उसका जो distance होगा origin से वह y-coordinate और z-axis को जहां पर intersect करता यह perpendicular तो उसका origin से जो distance होगा इसको हम लोग z-coordinate करते हैं तो एक और तरीका हो गया कोडिनेट निकालने का कि अस्पेस में कहीं पर भी हम लोग एक पॉइंट लिए हैं यह जो ट्वी पॉइंट है स्पेस में हैं और वहांँ से एक एक्सेस पर फरपेंडिक्ला करते हैं वहां उसे पर सपेंडिक्र करते हैं वहां throws देखते हैं 3-dimensional geometry में optent क्या होता है जैसे आप two-dimensional geometry में जानते है क्वाड्रण होता है बिलकुल वैसे ही यह तो आप इस figure को समझें यहाँ पर देखिए आपको तीन प्लेट दिख पा रहा होगा और तीनों जो है वह एक एकसिज का positive direction और ये नेगाटीव डारेक्षन है और ये जडी अक्षिस का positive direction और ये झाल कोडिनेट प्लेन आपको दिक रहा होगा यह जो आपको दीख पा रहा है सामने से यह कौंसा प्लेन ऐस सुधि य कशोई यह स्च्रील कर बना वह है एकसवाइट यह जो बना हुआ है वो बना हुआ है वाइए एक्ससे और जेड़ एक्ससेलों हो गया एक प्लेन आपको दिख़र हुगा थो यह जो है वह बना हुआ आफ यह प्रोरा जो आप इस figure को देखिए यहाँ पर आपको यह गुमा करके मैं दिखा रहा हूं तो यह आपको जो दिख पा रहा होगा यह क्या है आप देख पा रहे होंगे कि यह तीनों जो प्रपेंडिकुलर प्लेन है कोडिनेट प्लेन वह तीनों पूरे यह प्रतेक कपाटमेंट को हम लोग कहते हैं यह पर यह जो फर्स्ट पार्ट दिख रहा होगा यह उपर में तो यह फर्स्ट कपाटमेंट हो गया ऊ-चैwee और ओ-चैב Sket new service यई-एक तो फर्स्ट कपार्टमेंट की जो ऊपर है उसके जस्ट नीचे भी एक कपार्टमेंट बनेंगा एक जस्ट हुसके पीछे भीождь नीचे पीछे pen रहा है और यह इसके पीछे बन coordinate plane वो पूरे स्पेस को एट कपार्टमेंट में डिवाइड करता है नोन आज अक्टेंट प्रतिक कपार्टमेंट को अक्टेंट करते हैं दो ऑक्टेंट हैविंग ओ एक्स ओ आइड और जेड एड इस इस डिनोटेड बाई ओ एक अपार्टमेंट ऐसा होगा जिसका किनारा ज केस्ट है तो उसको ओ एक्स, Y, Z का अपार्टमेंट करेंगे उसकी तरीके से और भी कपार्टमेंट बन जाएगा ओ एक्स डैस वाइज वाईडेशच जैडेडेव O, X, Y, Z, etc. इस तरीके से टोटल 8 अपार्टमेंट बनेगा तो अब परते अपार्टमेंट में कोडिनेट का साइन क्या होगा इसके बारे ममलग देखते हैं जैसे आप 2D में जानते हैं कि जो कोडिनेट एक्सिज होता है एक्सिज होता है और Y एक्सिज होता है इधर होता है इसको डारे मियक्ज होता है यहां पर दोनों पुजिज होता है यहाँ पर दोनों पुजिज होता हैं कि ओंत Looks nine का साहिंवानTop9 तो इसमें अगेम अधर तयह पुजिज होता句 साइन और यह जो पूर्देएंट माइं और गौधिनेट का संधर हो और हैं quadrant होता ओ, x dash y dash. यहां पर कैसा होता है, दोनों कोडिनंट negative होता है, और यहां जो होता है O X y dash कह सकते हैं, तो यहां पर positive negative होता है, तो जो सक्षोड होता है, तो कैसे हम लोग लिख रहें quadrant को, इक बार दोनों में से किसी में भी dash नहीं दिए एक स्वाई में से एक बार एक स्वाई में नहीं दिए एक बार वाई में डास दिए एक स्वाई में नहीं दिए और एक बार दोनों में डास दे दिए अब देखिए अगर डास नहीं है तो वह पोजिटीव है और जिसमें डास है उसका कोडिनेट नेगेटिव है एक्स में डैस है तो यह नेगटिव है यहां दोनों में डैस है तो दोनों नेगटिव है यहां पर एक में डैस नहीं है और एक में डैस है एक्स में नहीं है तो यह पुजिटिव और जिसमें डैस है उसमें नेगटिव तो कोडिनेट बनाने के लिए क्वाडरंट बनाने के आप तीनों में से किसी में भी डैस मत दीजिए, एक बार X में दीजिए, एक बार Y में दीजिए, एक बार Z में दीजिए, एक बार X और Y में दीजिए, एक बार Y और Z में दीजिए, एक बार Y और Z में दीजिए, और एक बार तीनों में दे दीजिए, तो ये 8 octant हो गया, तो कि प्रतियवतitto competent में किसी में भी एक्स वाई ज्मिंगे की सिम्म डश नहीं अगर दस नहीं रहता है तो वह post फोडिनेट होता है यहां पर भी पॉजीटिव होगा यहां भी पॉजीटिव होगा यहां भी बॉजीटिव होगा आप जिसे यहां पर quadrant में देख पा रहे होंगे कि dash अगर नहीं है तो दोनों positive X और Y दोनों जिसमे डास रहता है वो negative होता है क्यों होता है क्यों कि अगर डास नहीं है तो positive direction होता है और डास है तो नेगटिटिव यहां पर आप देखिए इसमें X में डास है तो X कोडिनेट नेगटिव होगा और Y और Z में डास नहीं है तो यह पोजिटिव होगा और इसमें आप देखिए Y में डास है तो Y नेगटिव होगा और X और Z में नहीं है तो यह दोनों पोजिटिव होगा इसमें Z में डास है तो यह नेगेटिव होगा और X और Y में डैस नहीं है तो यह पोजिटिव हो जाएगा यहां पर X और Y में डैस है तो X और Y दोनों नेगेटिव होगा यह पोजिटिव होगा जेड में डैस नहीं है उसी तरीके से X में डैस है यह नेगेटिव जेड में डैस नहीं पोजिटिव इसमें x में डैस नहीं है यह positive y और z में डैस है तो यह negative हो जाएगा यहां तीनों में डैस है तो यह तीनों negative होगा तो हम लोग अब इस coordinate system से हम लोग कर सकते हैं कि कौन सा point किस octant में होगा उसका सिर्फ coordinate देख करके हम लोग बता सकते हैं मानलीजिए अगर किसी point का coordinate 2-3-5 है तो आपको लिखना कैसे है पहले o लिखिए और 2 जो है वो positive है तो x लिखिए y जो है वो negative है तो y डैस लिख दीजिए और z भी negative है तो z लिख दीजिए तो यह जो point है वो इस octant में होगा मानलीजिए अगर point है 3-7-2 तो यह कहां पर होगा 3,7-2 जो है वो point कहां पर होगा तो सबसे पहले o लिखना है और x में यहां पर first coordinate जो x coordinate उसमें positive है तो x लिखिए y भी positive है तो y लिखिए और z भी z में negative है तो z में डैस बना लगा दीजिए तो यह किस octant में हो जाएगा ओ एक्स y-z-octant में हो जाएगा तो यह हो गया friends coordinate में system में 3-dimensional system में octant और octant different different octant क्या होता है और उस octant में coordinate का क्या sign होता है अब चलिए हम लोग देखते हैं distance formula क्या होता है friends जैसे आप 2D में distance formula जानते हैं बस 3D में भी वैसे ही होता है कि distance between any two points a x1,y1,z1 and b x2,y2,z2 is given by कोई भी 2 point हम लोग ले रहे हैं और दोनों के बीच का अगर distance निकालना हो अगर इसका coordinate दिया हुआ है तो distance कैसे 3D में निकालते हैं जैसे 2D में निकालते हैं वही काम करेंगे कि ए भी जो distance होगा वो root under of x2-x1 to the power 2 plus y2-y1 to the power 2 plus z2-z1 to the power 2 होगा नि क्या करेंगे इसका coordinate और इसका coordinate का difference लेंगे x2 और x1 का difference लेंगे उसका all square y1 to our y1 का difference लेंगे उसका all square and z1,z2 और z1 का difference लेंगे उसका all square यह तीनो coordinate के square का sum कर देंगे और उसका root under ले लेंगे तो वही हो जाएगा ab distance तो जो 2D में था बिलकुल वही है इस formula से हम लोग किसी भी 2 point के बीच का distance निकाल सकते हैं लेकिन अगर suppose कीजिए यह point है यह जिसका coordinate है x, y, z और इसका origin से distance निकालना है तो origin का coordinate 0, 0, 0 होता है तो अगर OA निकालना है तो कैसे निकालेंगे हम लोग यहाँ पर हम लोग ऐसा करेंगे कि x-0 किसी में आभी आप subtract कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि x2 में x1 को यह करें x1-x2 भी कर सकते हैं क्योंकि हाल स्कॉर है तो आप x2-x1 लिखे या x1-x2 लिखे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है हॉल स्कॉर रहने से दोनों positive ही आएगा तो आप देखिए x-0 का हॉल स्कॉर कर देंगे फिर y-0 का हॉल स्कॉर कर देंगे और फिर z-0 का हॉल स्कॉर कर देंगे और इसका sum करके root अंडर कर देंगे तो यह कितना आ गया x-square plus y square plus z square आगया तो अगर किसी point जिसका coordinate x y z अगर उसका origin से distance निकालना है तो यह तीनों coordinate के square का sum कर देंगे उसका root under कर देंगे तो यह origin से distance निकल जाएगे अब देखते हैं आगे section formula क्या होता है section formula में हम लोग सबसे पहले क्या करते है let a whose coordinate are x1, y1, z1 and b whose coordinates are x2, y2, z2 be two points in a space कहीं भी space में दो point लेते हैं जिसका coordinate दिया हुआ है and p भी यह point on the line segment a b जैसे आप देखें यहाँ पर एक point ले रहे हैं और यहाँ पर एक point ले रहे हैं यह दोनों space में हैं मैं figure बना रहा हूँ plane पर यह point दिया हुआ है लेकिन यह space में कहीं पर भी हो सकता है जैसे एक point यहाँ दूसरा point यहाँ यहाँ ऐसा हो सकता है कहीं पर भी हो सकता है तो जिसका coordinate दिया हुआ है यह का coordinate x1,y1,z1 है और b का coordinate x2,y2,z2 है और पी point ऐसा point है लाइन सेग्मेंट a,b पर जो इसको डिवाड कर रहा है aim is to n ratio में यह aim is to n ratio में डिवाड कर रहा है इंटर्नली डिवाड कर रहा है इंटर्नली डिवाड कर रहा है मतलब a और b को मिलाने वादा लाइन सेग्मेंट पर यह point है तो पी यह point on the line segment a,b such that it divides the line segment a,b internally in the ratio aim is to n यह जो p point है वो इसको aim is to n ratio में इसको डिवाड कर रहा है इसका मतलब क्या हो गया कि a,p का जो link होगा और p,b का जो link होगा यह दोनों का ratio है aim divided by n अगर ऐसा p point इसको डिवाड कर रहा है internally डिवाड कर रहा है तो p का coordinate then coordinate of p r,p का coordinate निकालने का formula होता है क्या होता है इस ratio को multiply किजिए इसके coordinate से आनि m into x2 और plus यह जो ratio है इसको multiply करना इस coordinate से आनि n into x1 और divide कर देना है aim plus n कर देना है क्या करना है आप देखिए फिर से कि aim into x2 plus n into x1 divided by m plus n तो यह p का x coordinate निकल गया अगर y coordinate निकालना है तो इसी तरीके से y coordinate के साथ multiply करेंगे aim into y2 aim into y2 plus n into y1 और divided बा हो जाएगा aim plus n इसी तरीके से z coordinate निकालना तो aim into z2 यहाँ पर aim into z2 plus n into z1 और divided by हो एगा aim plus n तो यह कहलाता है section formula पी पॉइंट अगर aim is to n ratio में divide कर रहा है एभी पॉइंट को यह और बी को मिलाने वाला line segment को तो पी का coordinate इस तरीके से निकाल सकते हैं अब ज़रा समझें कि अगर यह पी जो है वह मिडिल पॉइंट रहे यह जो कोडिनेट है x1 y1 z1 यहां एक का coordinate है और बी का coordinate हम लोग सपोज कर लेते हैं x2, y2, z2 है और यह अगर पी मिडिल पॉइंट है तो वैसे केस में पी का coordinate कैसे निकालेंगे अगर मिडिल करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि ये जो डिस्टेंस है आप और फी दोने इकोल हो जाएगा तो आप ये इदर डिवाड कर दीजे तो p divided by tv कितना हो जाएगा यह वन हो जाएगा दोनों साड़ बीडिवाडिवाड़ करeight यहां पर भी पीवी से और यहां पर PB से करेंगे तो 1, 1 को हम लोग 1 divided by 1 लिख सकते हैं तो अगर यह middle point है तो इसको किस ratio में divide करता है 1 is to 1 ratio में यह भी 1 और इधर भी 1 और नहीं 1 is to 1 ratio में divide करेगा तो coordinate of P क्या होगा ऐसे case में हम लोग P का coordinate निकालेंगे तो कैसे निकलेगा इस ratio को इसके साथ multiply करते हैं तो 1 into x2 plus 1 into x1 और divided by हम लोग क्या करते हैं M plus N करते हैं तो M और N के जगए यहां पर 1 plus 1 हो जाएगा इसी तरीके सो Y coordinate निकालेंगे तो 1 into y2 plus 1 into y1 divided by हो जाएगा 1 plus 1 हो जाएगा 1 into y2 plus 1 into y1 divided by 1 plus 1 और Z coordinate निकालने के लिए भी 1 into z2 plus 1 into z1 divided by 1 plus 1 हो जाएगा देखे क्या कर रहे हैं 1 को इसके Z coordinate से और फिर इस 1 को इसके Z coordinate से और फिर 1 plus 1 से डिवाइड कर दे रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे कि यह कितना आएगा x1 plus x2 हो जाएगा x1 plus x2 divided by 2 और यहां पर हो जाएगा y1 plus y2 divided by 2 और यहां होगा z1 plus z2 divided by 2 तो आप देखिए अगर यह middle point हो तो बड़ा असानी से coordinate निकल सकता है यह p point अगर line segment ab का middle point हो तो coordinate निकालने के लिए p का coordinate निकालने के लिए क्या करते हैं दोनों के x co-ordinate को add करकर 2 से divide कर देते हैं दोनों का y co-ordinate से iq co add करकर 2 divijde का sum निकाले सकotus तो से डिवाइड कर दीजरे मतलना average ले लिए तो दोनों के coordinate का average कर देंगे तो यह middle point का coordinate कण जाएगा अब अगर यह internally नहीं डिवाइड करता है माल लिए externally का दिवाइड करें externally मिन्स क्या हुआ जैसे अगर माल लीजिए यहां पर एपॉइंट ले रहे हैं और यहां पर बी पॉइंट है और पी तो आप आगे बढ़ा दीजिए और इस आगे बढ़ाएवे भाग पर प्योंट है तो आईसे केस में और ऐसा है ये पी और पीबी का डिवाइड कर रहा है एकस्टर्नली और अगर externally divide करें तो उस समय इसका कोडिनेट निकालने का तरीका होता है बिल्कुल सेम तरीके से निकलता है कोडिनेट अंतर क्या होता है कि यह प्लस के बदले हो जाता है मानस हो जाता है यहां पर भी मानस हो जाता है जब P.AB line segment को externally divide कर रहा है और M by N ratio M to N ratio में divide कर रहा है तो इस तरीके से हम लोग कोडिनेट निकालते है P. तो यह हुआ section formula 3 dimensional space में अब आगे बढ़ते हैं हम लोग एक question हम लोग ले रहे हैं कि find the image of minus 2,3,4 in the yz plane yz plane पर इसका क्या image होगा यह हम लोग को निकालना है तो आप पहले इस concept को समझे यहां पर आप यह figure देख पा रहे होंगे पहले इसको समझ लिजे उसके बाद इस question को बनाना असान हो जाएगा क्या है जरा ध्यान दिजेगा हम लोग यह x axis ले रहे हैं यह y axis ले रहे हैं और यह z axis यह जो नीचे आप देख पा रहे होंगे यह जो है वो x y plane हो गया और x y plane और यह space में एक point है यहां पर एक point है देख पा रहे होंगे कि यह p point है और इस p point का जो coordinate है वो क्या है x, y, z तो आप कैसे इसका coordinate निकालते हैं हम लोग क्या करते हैं यह जो point है उससे x, y plane पर perpendicular ड्रा करते हैं और फिर जो foot of perpendicular आ रहा है वहां से x axis पर और वहां से y axis पर perpendicular ड्रा करते हैं तो यह origin से जो distance होता है यहां से यहां तक वो x coordinate होता है यह होता है y coordinate और यह जो distance होता है मीरर के जस्ट पीछे बनता है और कितना डिस्टेंस पर बतता है जितना डिस्टेंस उपर है उतना ही डिस्टेंस नीचे में बनता है तो देखें यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो जेड कोडिनेट है यह पी एम जो है वो जेड कोडिनेट है तो उतना ही डिस्टेंस नीचे बनेगा तो यह भी distance नीचे भी जेड ही रहेगा लेकिन यह जेड एक्सिज के negative direction में है यह positive direction वो उपर की तरफ था और यह नीचे की तरफ है तो इसलिए क्या लिख सकते हैं लोग मैनस जेड लिख सकते हैं अब अगर इसका coordinate की बात करें distance positive ही होगा लेकिन यह negative direction में major क देख रहे हैं अब इसका coordinate की बात करें क्यू पॉइंट का coordinate निकालना हो तो कैसे निकलेगा देखे पी का और क्यू का दोनों का एक्स और य कोडिनेट सेम होगा क्यों सेम हो जरा समझिए कि पॉइंट सा यहां पर हम लोग परपेंडिकुलर ड्रा की है एक्स य प्लेन पर और फूट परपेंडिकुलर से एक्स पर परपेंडिकुलर ड्रा की है और य एक्स पर तो इस्ट इस्टेंस को एक्स कोडिनेट और इस्ट इस्टेंस को य कोडिनेट करें जब क्यू पॉइंट है और यहां से प्रपेंडिकुलर यही आएगा फिर यहां से परपेंडिकु तो दोनों का सेम होगा Z coordinate जो है मानस Z हो जाएगा ये फर्स्ट अक्टेंट में था इसका positive होगी और ये नीचे वाला में है तो उसका Z coordinate जो हो negative हो जाएगा तो अगर X-Y plane समझेगा जरह कि X-Y-plane पर हम लोग को image निकालना है किसी point का, तो X coordinate और Y coordinate same रहा जाता है, change क्या होता है, Z coordinate का sine change होता है, ने magnitude same रहाता है, जो magnitude है, वही magnitude यहाँ पर भी रहेगा, लेकिन Z coordinate इसमें positive था, तो इसमें क्या हो जाएगा? negative, मान लिजाए, उपर हो लिए, वहाँ negative रहता है, जेड कोडिनेट चेंज कर देंगे तो यहां आप डेरेक्ट लिख सकते हैं कि Y-Z प्लेइन पर हम लोग को इसका इमेज निकालना है मतलब Y और Z कोडिनेट सेम होगा और X कोडिनेट का साइन चेंज हो जाएगा तो इसका पोजिटीव तो इस तरीके से किसी भी पॉइंट का किसी भी कोडिनेट प्लेंग में इमेज आप निकाल सकते हैं इसको आप डिरेक्ट सिर्फ इंसर लिख सकते हैं तो फ्रेंट्स 11 क्लास के 3D में कुछ बिसेश नहीं है कोडिनेट शिश्टम के बारे में इंट्रोड़क्षिन और डिस्टेंज फॉर्मुला और साथ में सक्षेन फॉर्मुला से रेलेटेट कुछ कुछ्च्छन है आप अपने बुक में कुछ्च्छन को देख सकते हैं उसको स्कूल्व कर सकते हैं आप जो 2D में बनाया हैं इस द इत्रोडक्शन के लिए मैं दो वीडियो बना दिया हूं 11 क्लास के लिए अब फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में 12 का स्टार्ट करूंगा यह वीडियो आपको कैसा लगा यदि पसंद आ रहा है तो आप जरूर कमेंट करके अपना फिडबैक दें और फ्रेंड्स के साथ सेयर कर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं इस वीडियो को और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो जरूर लाइक भी करें इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ